Karnal लोकसभा सीट से congress उम्मीदवार Divyanshu Budhiraja ने दिल्ली में भूपेंद्र सिंह हुड्डा से मुलाकात की। जी मीडिया से बातचीत में Divyanshu Budhiraja ने कहा कि पार्टी ने इस बार युवा चेहरे को मौका दिया है और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल इतने पॉपुलर होते तो उनका आलाकमान उन्हें मुख्यमंत्री पद से नहीं हटाता। Divyanshu Budhiraja ने कहा कि Karnal में वो युवा सोच के साथ चुनाव लड़ेंगे। Karnal में बेरोजगारों की फौज प्रचार करने आएगी।
congress के तमाम उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो चुका है, लेकिन यूथ congress से रिप्रेजेंटेशन देते हुए Karnal लोकसभा सीट पर बात की जाए तो Divyanshu Budhiraja, जो कि यूथ congress के स्टेट प्रेसिडेंट हैं haryana के, उन्हें मौका दिया गया है। यूथ की दावेदारी की बात आप हमेशा करते थे और अक्सर हमारी आपसे चर्चा, थोड़ा सा इधर आ जाइए छाया में, और जिस तरह से यूथ को रिप्रेजेंटेशन की बारी थी, अब टिकट बंटवारे में आपको मौका दिया है, यूथ congress के आप प्रेसिडेंट हैं, पहला रिएक्शन?
देखिए, मेरे को congress पार्टी ने टिकट जरूर दिया है, लेकिन मैं ये मानता हूं कि मेरे लिए टिकट कम और प्लेटफॉर्म ज़्यादा है। पिछले साढ़े सात सालों से haryana के बेरोजगारों की, haryana के छात्रों की, haryana के नौजवानों की आवाज़ मनोहर लाल खट्टर जी के सामने मैं उठाता आया हूं। ये सिलसिला शुरू हुआ जब पंचकुला में पहली बार मनोहर लाल खट्टर जी को छात्र संवाद कार्यक्रम में रोक के मैंने तीन सवाल पूछे और उन तीन सवालों का जवाब मुझे तीन दिन जेल जाके बिताना पड़ा। उसके बाद लगातार खट्टर साहब से सवाल पूछने का सिलसिला यूं ही जारी रहा, लेकिन कभी भी खट्टर साहब ने हमारे सवालों का जवाब देना वाजिब नहीं समझा। आज ये प्लेटफॉर्म मुझे मिला है। आज congress पार्टी ने haryana के बेरोजगारों को एक आवाज दी है कि haryana के बेरोजगारों को एक मंच प्रदान किया है कि इस मंच पर आकर अब तो खट्टर साहब को मेरे सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। अब खट्टर साहब मेरे सवालों से भाग नहीं सकते, चाहे मेरे पे मुकदमे दर्ज किए, चाहे मेरे पे लाठियां डंडे फेरे गए, चाहे और प्रताड़नाएं करी गई, लेकिन मैं ये मानता हूं कि मेरे लिए टिकट कम और एक बहुत बड़ा मंच congress पार्टी ने दिया है, जिस मंच के माध्यम से haryana के बेरोजगारों की आवाज मनोहर लाल खट्टर जी के सामने मजबूती से रखूंगा। और साढ़े नौ साल haryana के जो बदहाल haryana को मनोहर लाल खट्टर जी ने किया, उसका हिसाब किताब चुकता करने के लिए आप देखना विनोद जी, पूरे haryana से झूम जमा के haryana के बेरोजगारों की टोलियां जब Karnal में पहुंचेंगी तो खट्टर साहब का पसीना छुड़वाने का काम करेंगे।
टिकट मिली है, यूथ को रिप्रेजेंटेशन मिला है, उसको क्या कहेंगे, किस तरह से कि जिसने सबसे कम उम्र के उम्मीदवार हैं आप लोग और इस पूरे Karnal लोकसभा में जो मौका आपको दिया है, बाकी भी दावेदार थे, लेकिन यूथ की आप बात हमेशा करते थे कि यूथ को रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए, haryana यूथ congress को भी आगे आना चाहिए और टिकट में या फिर जो भी ज़िले में है, इसकी बात आप हमेशा करते थे।
देखिए, बिल्कुल यूथ congress के एक मैं पदाधिकारी होने के नाते मेरे लिए गर्व की बात है कि मेरे जैसे आम कार्यकर्ता को, मेरे फादर रिटायर्ड क्लर्क हैं, मेरी माताजी अध्यापिका थी, मेरे घर में आज तक किसी ने सरपंची का चुनाव भी नहीं लड़ा। मेरे जैसे आम घर के कार्यकर्ता को अगर आगे बढ़ाने का काम पार्टी ने किया है तो कहीं ना कहीं संगठन को ताकत मिलती है। मेरे साथ हजारों नौजवान लगे हुए हैं। ये जो सफ़र शुरू हुआ था 2012 में शुरू हुआ था। 12 साल से हजारों नौजवानों के साथ लगकर आज यहाँ तक मैं पहुँचा हूँ। तो ये मेरा अकेले का टिकट नहीं है, मेरे सभी साथियों का, मेरे कार्यकर्ताओं का, जो मेरे साथ कंधे से कंधा लगाकर खड़े रहे, उन सबका टिकट। और इसके लिए मैं congress पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का, आदरणीय मल्लिकार्जुन खड़गे जी का, सोनिया जी का, राहुल जी का, मेरे नेता चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का और युवाओं के प्रेरणा स्रोत जो हमेशा से गैर राजनीतिक परिवार के नौजवानों को आगे बढ़ाते हैं, चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी का, उदय भान हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी का, दीपक बाबरिया जी का, यूथ congress की लीडरशिप कृष्णा जी का, श्रीनिवास जी का, मैं तहे दिल से उन सभी गैर राजनीतिक परिवार के नौजवानों की तरफ से धन्यवाद करता हूं।
बुद्धिराजा साहब, दूसरी बात एक ये भी तो नजर आएगी, जो संगठन मंत्री रहे हों, जो पूरी पार्टी को चलाते हों, साढ़े नौ साल तक जिन्होंने राज किया हो, उनका अनुभव और उनके सामने बुद्धिराजा साहब आप, आपकी उम्र का अनुभव, तो कहीं ना कहीं, और पिछली जो बात है 2019 की, ठीक है, अब क्या हालात हैं, जब क्या हालात हैं जनता तय करेगी जब नतीजे आएंगे। 6 लाख का बड़ा मार्जिन था उस Karnal सीट से, अब ऐसा अचानक क्या हो जाएगा आपके उतरते ही कि आप इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंस में आज पहले दिन से नजर आ रहे हो?
मैं आपकी बात से सहमत हूं, लेकिन मैं आपको एक काउंटर क्वेश्चन करता हूं। साढ़े नौ साल आप कहते हैं वो बड़े अनुभवी व्यक्ति हैं, साढ़े नौ साल मुख्यमंत्री भी रहे, उससे पहले संगठन में भी काम किया। अगर साढ़े नौ साल इतने ही अच्छे काम किए होते तो भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व उन्हें मुख्यमंत्री के पद से क्यों हटाता? मेरा सीधा सा सवाल है। भाजपा के
तो कह रहे हैं कि भाई उनको तो केंद्र में जाना है, केंद्र की आगे की राजनीति होगी, और उनके जो तमाम लीडर्स हैं वो भी मन से साफ तौर पे कहते
केंद्र में जाना होता तो वो चुनाव यहाँ रिजाइन क्यों दिया उन्होंने एमएलए के, उससे उन्हें मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री से क्यों, तो एमएलए भी लड़ सकता है, उन्हें मुख्यमंत्री के पद से क्यों हटाया गया?
हैं, लोकसभा लड़ रहे हैं ना।
आज सवाल ये पैदा होता है कि मनोहर लाल खट्टर जी का साढ़े नौ साल का जो शासनकाल है उसके खिलाफ जो है haryana के नौजवान, haryana के किसान खड़े होकर उनसे जवाब मांगेंगे। Thank you.
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। Divyanshu Budhiraja थे जो Karnal से टिकट मिली है, उस पर लगातार जिस तरह का आगे मुकाबला रहेगा उस पर बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि अनुभव है, लेकिन अनुभव के अलावा अगर बात की जाए तो वो डटकर मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। सुभाषीष के साथ विनोद लांबा, जी मीडिया, दिल्ली।